मुझाज़ा एक बार फिर नए विवाद को लेकर चर्चाओं में घिर गया है। लगबक दस स्रीट की सक्री गली में अवैल फ्लोटिंग के कारण वैवसाइक बाहनों के नियमित आवाजाही की वज़ा से स्थानी लोगों में भी काफी आखरोश। उन्होंने इस पुरे मामले को लेकर वाट पार्शत को जानकारी देते हुए प्रशासन से आगे की कारवाही करने की बात कही। लोगों की समस्या को गंभीरता से लेते हुए वाट पार्शत पिंग की विमल यादों ने पुने जल्ग ही आउशक कारवाही करने का भी आश्वासन दिया। जिसके बाद कॉंग्रेसी ने तोर पार्शत पिंग विमल यादों ने ततकाल इस गली से जेसे भी बाहन और फ्लाय एश लाने वाली तंपरों के आवागमन पर भी रोक लगा दी। हमारे नगर निगम आयुक्त कमिश्णर साहब अभी बहार थे इस वज़े से मैंने उनकी सुचना उन्हें नहीं दे पाया हूँ आने वाले समय में कल यह परसों मैं उन्हें यह बात की जनकरी भी दूँगा और धरूर कहूंगा कि इस पर पूरी इसकी जांच करें है। वार कुरान 26 और 27 में ही मसास की भूमी प्रकपजा और अवैत प्लाटिंग का मामना बार बार सामने आता है। यह मेटर यह है कि नगर निगम में सबसे अधिक भूमी अधिक कहीं अवनपित या नजुल की भूमी है तो वह इसी छेत्र पर है। जिसे काफी लंबे समय से यहां मतलब कोडियों के दामों में बेचा खिरदा बेचा खिरदा यहां सलसिला चलता आला है। जिसे अब बेरे और तमान में पार्सत होने पर इसे मैंने रोक लगाने का पूरा प्रयास जारी रखा हूँ, हुआ हूँ, अथ्वा जो गलत है तो वो गलत है, अब हमारी वाडों में यह भूमी आ गई तब उसमें हम क्या करें। परन्तु हम इस काम को अब यह भूमा प्रया किरी हमने रोकना का पूरा प्रयास किया। 36 कार से केकिनी ने उस संबादा था, नवरतन शर्मा के लिए।